नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है add Calendly invitee details in Notion database. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Calendly और Notion के बीच में कि जब भी कोई न्यू invitee क्रिएट होगा Calendly में तो ऑटोमेटिकली आप उसकी डिटेल्स ऐड कर सकते हैं Notion database की टेबल में। जी हाँ, पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो इधर पर आपको क्या करना है, इधर पर आपको कुछ इस तरीके का ऑटोमेशन बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है Calendly, एक्शन स्टेप में आपको लेना है Notion, और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। दोस्तों मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आपको यहाँ पर Calendly का अकाउंट लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में, और यहाँ पर आपको Notion database का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, जब भी Calendly में न्यू invitee क्रिएट हो, मतलब कोई invitee क्रिएट हो रहा है Calendly में पर्टिकुलर इवेंट के लिए, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स ऐड हो जाए Notion database की टेबल में। ये हमारा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो यही पूरे ऑब्जेक्टिव पर हम इस वीडियो में बात करेंगे और इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के बेसिस पे हम Calendly और Notion database के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करेंगे Pabbly Connect की मदद से। तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ, और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट workflow का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी workflow को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी workflow को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पर क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट workflow पे और लेट्स से यहाँ पर मैं मेरी workflow को नाम देना चाहता हूँ add Calendly invitee details in Notion database. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी workflow को। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं workflow ऑटोमेशन integration वाले फोल्डर में मेरी workflow को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happen, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में आपको यहाँ पर चूज़ करना है Calendly।
तो यहाँ पर हम सर्च करते हैं Calendly और नीचे से आपको Calendly चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है invitee क्रिएटेड यूज़र, ठीक है, और फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Calendly अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो Calendly का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप इधर पर जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद Calendly और आप इधर पर देख सकते हैं हमारा जो Calendly का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन और यूज़र। तो इधर पर ऑटोमेटिकली सिस्टम ने डिटेल्स फेच कर ली, मैं ये रहने दूंगा। आपको इधर पर ऑर्गेनाइजेशन चूज़ करना है, यहाँ से आपको यूज़र सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब हम इधर पर क्लिक करेंगे सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं शो हो रहा है वेटिंग फॉर रेस्पॉन्स, क्योंकि हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है, मतलब एक टेस्ट invitee क्रिएट करना है Calendly में पहले, उसका रेस्पॉन्स इधर पर कैप्चर होगा Pabbly Connect पे, ठीक है। तो आइए ले चलता हूँ आपको Calendly पे। इधर पर हम इस पर्टिकुलर इवेंट के लिए बुकिंग क्रिएट करते हैं एज अ invitee बन के, तो ठीक है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये पर्टिकुलर इवेंट है जिसका नाम है थर्टी मिनट मीटिंग। इधर पर मैं व्यू बुकिंग पेज पे क्लिक करता हूँ तो इधर से हम इवेंट के लिए बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो लेट्स से इधर पर डेट सेलेक्ट कर लेते हैं ट्वेंटी नाइन्थ मार्च, टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं फॉर एग्जाम्पल eleven thirty A M, next पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमको डमी डिटेल्स फिल करना है। Invitee की इधर पर हम डिटेल्स फिल करते हैं। तो लेट्स से फर्स्ट नेम इधर पर दे देता हूँ डमी, लास्ट नेम इधर पर दे देते हैं for example user, email ID हम इधर पर दे देते हैं for example dummy at the rate Pabblytues dot com. Schedule event पे क्लिक करते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं यू आर स्केड्यूल्ड, ठीक है। तो थर्टी मिनट मीटिंग नाम का जो इवेंट है इसके लिए हमने इधर पर invitee क्रिएट कर दिया, बुकिंग क्रिएट कर दिया, ठीक है। इधर पर आप डेट एंड टाइम देख सकते हैं। Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर हमको ईमेल आईडी शो रही है dummy at the rate Pabblytues dot com, इधर पर फर्स्ट नेम शो रहा है डमी, लास्ट नेम शो रहा है यूजर, इधर पर फुल नेम रिसीव्ड हो गया है डमी यूजर। और यहाँ पर आप अदर डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि रिसोर्स स्टेटस एक्टिव है, इधर पर टाइम जोन दिख रहा है और यहाँ पर आप कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि रिसोर्स नेम मतलब कि इवेंट नेम हमको इधर पर शो रहा है और यहाँ पर इवेंट क्या है invitee क्रिएटेड, ठीक है। तो इधर पर हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने Calendly में एक न्यू invitee क्रिएट करा, उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, add Calendly invitee details in Notion database. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी Calendly में न्यू invitee क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स ऐड हो जाए Notion database में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक्शन स्टेप में आना है, चूज ऐप में आपको इधर पर चूज करना है Notion। तो यहाँ पर हम सर्च करते हैं Notion और नीचे से आपको Notion चूज कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पर चूज करना है क्रिएट database आइटम और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Notion अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो Notion का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप इधर पर जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विद Notion और यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोल रहा है Pabbly Connect is requesting access to Ashi Rai's Notion. तो ठीक है, इधर पर आपको एक्सेस देना है Pabbly Connect को आपका Notion database अकाउंट का। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट पेजेस पे क्लिक करते हैं और इधर पर जितने भी पेजेस हैं मेरे Notion के अकाउंट में, तो इधर से पर्टिकुलर पेजेस हम सिलेक्ट कर लेते हैं और अलाउ एक्सेस पे क्लिक कर लेते हैं। तो आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह करना है और आपका यहाँ पर ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसका मतलब ये है जो Notion का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, database, email, event name, full name, content. तो बेसिकली यहाँ पर database क्या है, Calendly invitees details, ये लेटेस्ट database है, इसलिए इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फील्ड्स नजर आ रही हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर database चूज़ करना है क्योंकि उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फील्ड्स नज़र आएंगी। ठीक है, अब इधर पर आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर database पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है Calendly invitees details, और यहाँ पर मैं डिटेल्स क्या ऐड कर रहा हूँ, full name, email, event name. ठीक है, तो वही फील्ड्स हमको इधर पर शो हो रही हैं। अब यहाँ पर हमको इनवाइटी की डिटेल्स फिल करना है। ठीक है, और ये जो डिटेल्स हैं हम इनको मैनुअली टाइप नहीं करेंगे, यहाँ पर हम mapping का इस्तेमाल करेंगे जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है। तो इधर से आपको डेटा मैप करना है। तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ ईमेल। ओके, तो इधर से हम ईमेल एड्रेस मैप कर देते हैं जो कि है dummy at the rate pabblytues dot com. ठीक है, उसके बाद हमको इधर पर इवेंट नेम देना है। तो इवेंट नेम क्या है, थर्टी मिनट्स मीटिंग। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ इवेंट नेम। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको मैप करना है इवेंट का नेम। ठीक है, और उसके बाद आपको इधर पर फुल नेम मैप करना है। तो यहाँ पर हम फुल नेम मैप कर देते हैं। इधर पर मैं सर्च कर लेता हूँ डमी। ओके, तो फुल नेम क्या है, डमी यूज़र, ये हमने मैप कर दिया। ठीक है, अब ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी इसको बोलते हैं mapping. इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हमारा workflow रन होगा और जो भी न्यू इनवाइटी की डिटेल्स हमको रिसीव होंगी प्रीवियस स्टेप में, वो डिटेल्स ऑटोमेटिकली इन डिटेल्स की जगह जाएंगी, ये जो हमने मैप करी है, और ये डिटेल्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इसलिए हम इधर पर mapping का इस्तेमाल करते हैं जिसकी मदद से ऑटोमेटिकली यहाँ पर वैल्यू चेंज होती जाए जब भी हमारा workflow रन हो। ठीक है, अब हम इधर पर क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर क्रिएटेड टाइम यहाँ पे शो रहा है, इधर पर ऑब्जेक्ट है पेज, और यहाँ पर कुछ अदर डिटेल्स आप देख सकते हैं। ठीक है, dummy at the rate pabblytues dot com same email I D यहाँ पर शो रही है, मतलब ये डिटेल्स ऐड हो गई हैं हमारे Notion database में। ठीक है, तो आइए चेक करते हैं Notion में। मैं आपको ले चलता हूँ Notion पे, और जी हाँ दोस्तों, आप इधर देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पर इनवाइटी की डिटेल्स आ गई हैं, जैसे कि dummy user full name show रहा है, ईमेल आईडी है dummy at the rate pabblytues dot com, event name show रहा है थर्टी मिनट मीटिंग। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने अ, मेरे यूज़ केस के अकॉर्डिंग तीन कॉलम्स क्रिएट करें। आप जो भी डिटेल्स ऐड करना चाहते हैं इनवाइटी की, उसके अकॉर्डिंग आप इधर पर कॉलम्स क्रिएट कर लेंगे database में, और यहाँ पर आपको उसकी वैल्यू मैप करना है Pabbly Connect में। ठीक है, तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेशन वर्क करता है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे ऑटोमेशन में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Calendly, ट्रिगर इवेंट हमने लिया invitee created, एक्शन स्टेप में हमने लिया Notion एक्शन इवेंट, हमने लिया क्रिएट database आइटम, जिसकी मदद से हमने Notion के database में हमारा आइटम क्रिएट कर लिया, मतलब invitee की डिटेल्स हमने ऐड कर ली ऑटोमेटिकली। अब दोस्तों इधर पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। तो आइए इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं। इधर पर हम फिर से एक न्यू बुकिंग क्रिएट करते हैं एक invitee बनकर और देखते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ डिटेल्स ऐड होती हैं Notion database में या नहीं। तो यहाँ पर मैं व्यू बुकिंग पेज पे जाता हूँ और इधर पर हम फिर से एक न्यू invitee क्रिएट करते हैं। लेट से डेट इधर पर लेते हैं हम 28, ओके टाइम इधर पर ले लेते हैं फॉर एग्जांपल 1 PM। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, इधर पर डमी डिटेल्स फिल कर देते हैं। लेट से फर्स्ट नेम इधर पर मैं दे देता हूँ टेस्ट, लास्ट नेम इधर पर दे देते हैं यूज़र, और ईमेल आईडी हम इधर पर दे देते हैं for example test at the rate pabblytudes dot com. Okay, schedule event पे क्लिक करते हैं। ओके, यू आर स्केड्यूल्ड। इधर पर हमने फिर से एक न्यू invitee क्रिएट करा है, रियल टाइम में टेस्ट कर रहे हैं। सीधे आपको ले चलता हूँ Notion पे और आप इधर पर देख सकते हैं Notion database की टेबल में ऑटोमेटिकली न्यू invitee की डिटेल्स ऐड हो गई हैं। फुल नेम है टेस्ट यूजर, ईमेल आईडी है test at the rate pabblytudes dot com, event name show रहा है थर्टी मिनट मीटिंग। तो जब भी कोई न्यू invitee क्रिएट होगा Calendly में किसी पर्टिकुलर इवेंट के लिए, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स अब ऐड हो जाएंगी Notion database में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ये पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस workflow की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम workflow को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस workflow में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्वेरी है या फिर कोई डाउट है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।